नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे प्रदेश में बारिश के बारे में और आगे किन किन जिलों को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। राजधानी Patna के साथ साथ प्रदेश के कई जिलों में आंधी के साथ पानी होने की संभावना जताई गई है। बता दें कि यही स्थिति कमोबेश प्रदेश के कई जिलों में बनी हुई है। प्रदेश के लगभग हिस्सों में आसमान में बादल छाए हुए हैं। ऐसे में यह कहा जा रहा है कि प्रदेश के अगले 24 घंटे में तेज हवा के साथ बारिश होने की पूरी संभावना है। Patna मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया गया है कि प्रदेश के 6 जिलों में तेज हवा के साथ बारिश होने की पूरी संभावना जताई गई है। साथ ही साथ मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि प्रदेश के पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी हवा का प्रभाव बना हुआ है। साथ ही साथ विभाग ने यह भी कहा है कि प्रदेश में इसकी रफ्तार 8 से 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा बहने की बात कही गई है। वहीं मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह भी बताया गया है कि राजधानी के साथ साथ इसके आसपास के इलाके में खास करके अगर हम बात करें जहानाबाद में, तो यहाँ बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। साथ साथ प्रदेश के अन्य जिलों में, जिसमें कि समस्तीपुर, Patna, जहानाबाद, गया, नालंदा, नवादा के साथ साथ सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर, वैशाली में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। इधर मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट में यह भी कहा गया है कि मौसम का मिजाज जिस तरह से बदल रहा है, इससे प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश होने की संभावना है। इस दौरान प्रदेश में पूर्वी हवा का प्रभाव जारी है। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि प्रदेश में इस दौरान गर्म हवा चलने की भी बात कही गई है, जिससे कि उमस की स्थिति बनती हुई नजर आ रही है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया गया है कि अगले 24 घंटे में बिहार के उत्तर पूर्वी भाग, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, शिवहर, सुपौल, अररिया, किशनगंज में 1 से 2 स्थानों पर गरज के साथ बारिश होने की पूरी संभावना जताई गई। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि प्रदेश के दक्षिणी पूर्वी भाग, जिसमें कि भागलपुर और जमुई में 1 से 2 स्थानों पर हल्की बारिश होने की संभावना जताई गई है। इधर मौसम विभाग की तरफ से यह भी कहा गया है कि बारिश समाप्त होने के बाद अगले 3 दिनों तक प्रदेश में तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिलने वाला है। इन दिनों प्रदेश में उमस की स्थिति बनी रहेगी। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि प्रदेश में तेज हवा के साथ आंधी की भी स्थिति बनी रहने वाली है। बता दें कि प्रदेश के आधा दर्जन जिलों में इसका प्रभाव देखने को मिलने वाला है। बिहार में बारिश को लेकर मौसम विभाग ने यह बताया है कि अगले 24 घंटे में प्रदेश के कई जिलों में बारिश होनी है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार औरंगाबाद में 3 मिलीमीटर बारिश हुई है। इस दौरान बेगूसराय और सीतामढ़ी में 0.5 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। प्रदेश में जिस तरह से बारिश की स्थिति है, उसे देखते हुए यह कहा जा रहा है कि इस बार मानसून बिहार में सक्रिय रहने वाला है। तो ऐसे में अगले 24 घंटे में प्रदेश में के कई जिलों में बारिश होने की संभावना है। साथ ही साथ मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि बारिश समाप्त होने के बाद आपको जो है गर्मी झेलना पड़ेगा, यानी कि तेज गर्मी पड़ने वाली है। बारिश के दौरान आपको उमस की भी एक तरह से कह लें कि मौसम की जो स्थिति है उसमें उमस बनने की स्थिति बनने वाली है। तो एक तरह से कह लें कि तीन अलग अलग स्थितियां हैं, एक तो तेज गर्मी, दूसरी बारिश और तीसरा उमस। तो ऐसे में प्रदेश के लोग जो है इन तीनों समस्याओं का सामना करने वाले हैं। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।